नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा lal kitab के इस ट्यूटोरियल में आपका स्वागत करता हूं। और आज का हमारा जो इन्फॉर्मेशन या ज्ञान का सिलसिला रहेगा वो सूर्य और बुध के योग के बारे में रहेगा। जिन लोगों की कुंडली में सूर्य और बुध एक साथ हैं उन लोगों के लिए आज ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली है, क्योंकि सूर्य और बुध ये आपस में कई कुंडलियों में आपको मिलेंगे कि ये एक साथ ही आ जाते हैं, क्योंकि सूर्य और बुध इनकी जो एक रोटेशन है गैलेक्सी में वो उसी हिसाब से है कि ये सूर्य जो है बुध के आसपास ही रहता है। तो इसलिए कई लोगों के टेवे में जो है सूर्य बुध एक साथ आ जाते हैं, जिस वजह से जो है सूर्य बुध, अब lal kitab में जो है सूर्य और बुध का जो है एक अलग ही व्याख्या मिलती है, क्योंकि सूर्य और बुध जी ये दोनों जो है जब मिलते हैं तो मसनूई ग्रह का कंसेप्ट इन पे लागू हो जाता है। ये मंगल नेक की कंडीशन बनाते हैं जब सूर्य और बुध एक साथ मिलते हैं। अगर हम और पद्धतियों में भी देखें, जैसे कि वैदिक में भी देखें, तो सूर्य और बुध एक साथ मिलने पे बुध आदित्य का योग बनता है। तो lal kitab में भी यहाँ पर सूर्य और बुध के योग को जो है शुभ माना गया है, बहुत अच्छी इसकी व्याख्याएं की गई हैं, पर इसके विपरीत यहाँ पे कुछ चीज़ें जो है नेगेटिव हो जाती हैं। सूर्य और बुध अगर मान लीजिए जो है सूर्य गल अपने खराब खानों में चला जाता है, मान लीजिए खाना नंबर छः में चला गया, खाना नंबर सात में चला गया, तो यहाँ पर सूर्य जो है नीच अवस्था का होगा। पर यहाँ पर जो है बुध के साथ होने पर जो है सूर्य की नीच अवस्था पे काफ़ी ज़्यादा जो है कमी आ जाती है। इसके विपरीत जब और कंडीशन चेंज होती है, जब बुध की हालात अगर हम देखें, बुध के जहाँ पर मंदा बुध माना जाता है, खाना नंबर तीन में, खाना नंबर छः, खाना नंबर आठ में, खाना नंबर नौ में, खाना नंबर ग्यारह या खाना नंबर बारह में, यहाँ पर जो है बुध जो है मंदी हालात का हो जाता है, तब इस केस में जो है बुध को सूर्य की मदद नहीं मिल पाती है, क्योंकि यहाँ पर बुध एक तरीके से अलग थलग सा हो जाता है। तब इस केस में जो है हमें कुछ उपाय करने पड़ते हैं। पर इससे पहले हम आगे बढ़ें तो सबसे पहले सूर्य और बुध की ओवरऑल कंडीशन को हम समझ लेते हैं कि सूर्य और बुध lal kitab में कैसे कैसे जो है इसके व्याख्यान किए गए हैं, क्या क्या बातें इसकी लिखी गई हैं, उनको हमें समझना होगा। अब इस योग को अगर शनि की दृष्टि इस पर पड़ रही हो, सूर्य बुध के योग पर, तब इस केस में क्या होगा, शनि के कारोबार जैसे सरकारी ठेके वगैरह हो गए, इन सब चीज़ों से लाभ होगा। मगर राज दरबारी या फिर जो है कोई गवर्नमेंट का, अगर हम गवर्नमेंट फील्ड में हैं, गवर्नमेंट काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर थोड़ा कहीं ना कहीं इंसान के जीवन में कुछ दिक्कतें रह सकती हैं, उसकी ग्रोथ स्लो हो सकती है, उसको राज दरबार में खराबियाँ वगैरह रह सकती हैं। सूर्य अगर इंसान की आत्मा है तो बुध जो है विधाता की कलम है। सूर्य अगर बंदर है तो बुध उसकी दुम है। तो बंदर जो है बिना दुम के किसी काम का नहीं होता। लंगूर को आप देखिए, लंगूर की दुम कितनी बड़ी होती है। अगर उसकी दुम ही जो है उसके साथ ना हो तो वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे छलांग ही ना लगा पाए। और आपने देखा ही होगा, लंगूर अगर छलांग मार रहा है तो वो छलांग जो उसने आगे के लिए लगाई है वही छलांग वो पीछे को भी लगा सकता है, यानी कि कूद कर गया और वापस अपनी जगह पे फिर आ जाता है। वो सब उसका कारनामा होता है पूंछ का। तो बुध की इतनी इम्पोर्टेंस है। बुध जो है इंसान के साथ जो है इंसान की बुद्धि है, इंसान की सोच है, इंसान का बोलचाल है। और सूर्य के साथ जब ये बुध मिलता है तब जो है बहुत ही अच्छे रिजल्ट देना शुरू कर देता है। यहाँ पर थोड़ी सी कंडीशनें चेंज हो जाती हैं सूर्य बुध के जो है मंदे भाव में आने की वजह से। वो मंदे भाव क्या-क्या हो सकते हैं, कैसे-कैसे जो है कंडीशंस चेंज होती हैं, उनको समझ लेते हैं। देखिए, दोनों के मिलने पर क्या कंडीशन बनी। कंडीशन यही बनी कि मंगल नेक। तो सबसे पहले इनकी पहचान ये होगी कि ये दिमाग के बहुत तेज होंगे और अपनी मेहनत और अपने दम पर जो है आगे बढ़ने वाले ऐसे इंसान होंगे। ऐसे लोग जो है अकेले ही अपनी दुनिया बना लेते हैं, अकेले ही अपने आगे बढ़ जाते हैं। तो ऐसे लोगों में काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंस होती है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग उनकी will power होती है और इनको किसी किन्हीं किसी की भी साथ की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि अकेले ही आगे बढ़ने वाले होते हैं। देखिए, ऐसे लोगों का जो संबंध है कहीं ना कहीं गवर्नमेंट या फिर ये हो सकता है कि ये गवर्नमेंट जॉब में हो, सरकारी संबंध हो किसी तरह का, इनकी फैमिली में जो है गवर्नमेंट लोग ज़्यादा हों, गवर्नमेंट जॉब सर्विस वाले लोग ज़्यादा हों, इनकी फैमिली में कोई उच्च पद का जो है अधिकारी रह चुका हो, तो कहीं ना कहीं ये कनेक्शन ज़रूर इनकी फैमिली से बनता है और ख़ुद से भी ये कनेक्शन आके इनका बनता है कि इनका जो है सरकार से कहीं ना कहीं कोई संबंध बना रहता है। अब मृत्यु की बात करें, क्योंकि सूर्य और बुध का एक मृत्यु से भी योग बनता है। कई लोग आपने देखे होंगे बेचारे एड़ियां रगड़ते रह जाते हैं पर उनकी मृत्यु नहीं होती। सूर्य बुध वालों के लिए lal kitab में ये लिखा है कि इनकी मृत्यु जो होगी वो अचानक मृत्यु होती है। तो अचानक मृत्यु में वो हार्ट अटैक भी हो सकता है, किसी तरह का कोई ऐसा जो है इंसान में प्रॉब्लम आ गई कि उसकी अचानक मृत्यु हो गई। तो ये चीज़ें जो है सूर्य बुध की कंडीशन लाइफ में अचानक मृत्यु वाले जो है सर्कमस्टांसेस जरूर पैदा करती है। अब ऐसे लोगों का जो भाग्य है युवा अवस्था में जागेगा। युवा अवस्था जो होती है इंसान की 18 से लेके 23-25 तक की जो है एक युवा अवस्था होती है। ऐसे लोग जो है अपनी लाइफ में तरक्की कर लेते हैं इस एज के टाइम फ्रेम में। तो ऐसे लोग जो है हो सकता है जल्दी ही गवर्नमेंट जॉब में लग जाएं, जल्दी ही अच्छी सैलरी पाना शुरू कर दें, जल्दी ही प्राइवेट जॉब में लग जाएं, या फिर जो है उनका एक स्टेटस जो है जॉब स्टेटस बहुत अच्छा स्टेटस हो जाता है और जल्दी ही ये प्रोग्रेस कर लेते हैं क्योंकि इनका दिमाग बहुत तेज होता है, फोकस रहते हैं अपनी चीज़ों पर और जो है अपनी जो ड्रीम्स होते हैं करियर के उनको हासिल कर लेते हैं।
अब इनकी मैरिड लाइफ की बात करें तो मैरिड लाइफ में एक पहचान होती है, इनकी वाइफ का जो चेहरा होता है वो थोड़ा चौड़ा होता है और ठोड़ी के आसपास कहीं ना कहीं चोट जख्म या फिर कोई ना कोई परमानेंट बर्थ मार्क जरूर होता है। आपने देखा होगा कि कई पिता और पुत्र में काफ़ी घमासान झगड़े होते हैं, उनकी आपस में मिलती नहीं है, पर यहाँ पर सूर्य और बुध के एक योग में शनि के कनेक्शन को बताया गया है कि अगर शनि तीन चार पाँच खाने में हो तो ऐसे लोगों के पिता के साथ बहुत अच्छे कनेक्शन रहते हैं, पिता ही उनके भगवान की तरह होते हैं और पिता की हर बात को मानकर वो चलते हैं। अब इसका एक सिंपल उपाय ये है कि मान लीजिए अगर बुध मंदे खानों में है, मान लीजिए खाना नंबर तीन में है, खाना नंबर आठ में है, नौ में है, ग्यारह में है, बारह में है, तब ऐसे केस में क्या करना होता है, एक सिंपल एक जनरल रेमेडी है। बाकी रेमेडी जो है डिपेंड करती हैं कि बुध और सूर्य किस खाने में है। अगर ये मंदे घरों में है तो इस केस में जो है एक कांच के जार में लाल फिटकरी भर के और इसको जो है बुधवार के दिन आप जल प्रवाह करें। अगर ये सूर्य बुध का योग खाना नंबर आठ में है तो अब ऐसे केस में कांच के बर्तन में, कांच की बोतल या कोई कांच के जार में जो है आप गुड़ भरकर जो है कहीं शमशान या जंगल की तरफ दबा के आएँ, तब ऐसे ये उस इस इस उपाय से जो है खाना नंबर आठ में जो सूर्य और बुध का जो है एक अलग अलग जो है रिजल्ट वो आपको मिलना शुरू होगा। तब हम उस हिसाब से आगे की रेमेडी करेंगे। खाना नंबर ग्यारह की बात करें तो खाना नंबर ग्यारह में सूर्य और बुध आने पर जो आ, खाना नंबर ग्यारह के बुध के हालात के जो उपाय में बात कही गई है वो ये कही गई है कि इंसान जो है अपने गले में एक तांबे का पैसा डाले। तांबे का पैसा क्यों डाले, वो इसलिए डाला जाता है कि यहाँ पर हम सूर्य की मदद लेते हैं। जब सूर्य साथ में ही खाना नंबर ग्यारह में बुध के साथ बैठा हुआ है तब ऐसे केस में तांबे के पैसे का उपाय जो है करना वो जरूरी नहीं बनता, बशर्ते खाना नंबर एक खाना नंबर पाँच जो है कहीं मंदे प्रभाव से सूर्य के घर को ना खराब कर रहे हों। अगर सूर्य के घर को खराब कर रहे हैं तब हमें सूर्य और बुध सबके उपाय जो है मिला जुला के करने होंगे। इसके एक सिंपल रेमेडी आप कर सकते हैं। खाना जो है अगर मान लीजिए खाना नंबर ग्यारह में जो आपके सूर्य और बुध हैं तो घर की पूर्व दीवार की तरफ आप जो है रथ गाड़ी, रथ जो होता है चैरियट, वो जो आप जो है स्थापित कर सकते हैं। तो रथ गाड़ी जो है पीतल की भी मिलती है, पीतल में जो है सूर्य देव की जो रथ गाड़ी है उस हिसाब से आपको मिलती है, अमेज़न वगैरह पे आपको इजीली मिल जाएंगी। वो रथ गाड़ी आप जो है स्थापित करके रखिए सूर्य के फल को अच्छा करने के लिए, ताकि बुध को भी मदद मिलती रहे। अब खाना नंबर बारह में बात कर लेते हैं। खाना नंबर बारह में जो है बुध नीच का है पर सूर्य यहाँ पे ठीक है किसी हालात से, और सूर्य बुध जब खाना नंबर बारह में होते हैं तब ऐसे केस में जो है आपको घर में जो है दक्षिण पूर्व या दक्षिण पश्चिम की तरफ जो है आटा पीसने वाली चक्की रखनी चाहिए और साथ में आपको स्टील का छल्ला एक छोटी उंगली में पहनना चाहिए ताकि बुध नीच का प्रभाव ना रहे।
चक्की जो है आपकी कामकाज की जो खराबियां हैं उनसे आपको बचाएगी और उस चक्की में कुछ अनाज डाल के आपकी वाइफ जो है उस चक्की को चला के उसमें कुछ अनाज पीसती रहे और उस अनाज को आप अपने रोज़मर्रा के खाने में इस्तेमाल करके खाते रहें। साथ ही साथ अपने जो है दांतों वगैरह को साफ रखें। अगर सूर्य के खाना जो है खाना नंबर एक या खाना नंबर पाँच या फिर जो है चंद्रमा कहीं से मंदा हो रहा, खाना नंबर छः से मंदा असर आ रहा हो, सूर्य के मंदे हालात को दूर करने के लिए जो है भूरी चींटियों को जो है चिचोली, तिल चोली जिसे हम कहते हैं, वो आप डाल सकते हैं। तिल चोली में जो है टूटे हुए चावल होते हैं, सफ़ेद तिल होते हैं, देसी खांड होती है। ये सामान जो है आप भूरी चींटियों को डालते रहें ताकि बुध और सूर्य जो है, सूर्य खाना नंबर बारह में जो बैठे हुए हैं, यहाँ पे सूर्य के मंदे असर दूर हों और बुध को भी सपोर्ट मिलती रहे। तो इसके साथ साथ बाकी उपाय बदल जाते हैं, कुछ उपायों को हमें ऐड करना पड़ता है। ये एक सिंपल एक मैंने आपको रेमेडी बताई है कि अगर ऐसी कंडीशन आ रही है तो आप ये रेमेडी कर सकते हैं। और सूर्य और बुध के जनरल उपाय भी आप कर सकते हैं। सूर्य के लिए जो है आप रोज़ सूर्य देवता को अर्घ दीजिए कुछ मीठा डालकर। बुध के लिए आप जो है साबुत मूंग की दाल भिगा सकते हैं रात को और जो है सुबह पक्षियों या जानवरों को डाल सकते हैं। हरे नीले हरे नीले काले कपड़ों का आप परहेज रखिए और जो है बुधवार के दिन साबुत मूंग की दाल मत खाइए। बुधवार के दिन जो है आप जो है हरे नीले काले कपड़ों का प्रयोग ना करें। और साथ ही साथ जो है पेन जो है पेन नॉर्मली जो मार्केट में मिल जाते हैं दो चार पाँच रुपए में, जो आपकी श्रद्धा हो उस हिसाब से वो पेन खरीदे और वो पेन आप डोनेट करते रहिए। जो है अपने पिता से संबंध अच्छे रखिए, नमक का कम उपयोग करिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी सूर्य बुध के योग के बारे में। बाकी जिन लोगों ने भी कंसल्टेशन लेनी है और जो लोग मुझे कांटेक्ट करते हैं वो कृपया करके मुझे सिर्फ पहले WhatsApp करें, डायरेक्ट कॉल ना करें। और जिन लोगों को भी किताबें मंगवानी हैं पंडित वेणी माधव जी की, वो लोग अपना डिटेल्स मुझे WhatsApp कर सकते हैं। उपाय की सामग्री या उपाय से संबंधित कोई भी सामान चाहिए वो लोग मुझे WhatsApp कर सकते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में फिर दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।